जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। सबसे पहले बात करेंगे कि आखिर रेलवे ग्रुप डी के रिजल्ट को इतना लेट क्यों किया जा रहा है, इतना डिले क्यों किया जा रहा है। जैसा कि आपको बताया गया था कि यहाँ पर बहुत सारे चैनल्स वाले भी ये कह रहे थे कि आपका जो रेलवे ग्रुप डी का रिजल्ट है वो 10 तारीख तक आ जाएगा। फिर कई लोगों ने यहाँ पर दावे किए कि रिजल्ट जो है 11 दिसंबर को यहाँ पर रिलीज़ कर दिया जाएगा, लेकिन अब जो है 11 दिसंबर भी यहाँ पर निकल गई है और आज हो गई है 12 दिसंबर। आखिर रिजल्ट में इतनी देरी क्यों हो रही है? और दूसरा रीज़न यहाँ पर जो दूसरा सबसे मेन जो यहाँ पर नुकसान होने वाला है वो उन लोगों को होने वाला है जिनके मार्क्स यहाँ पर 45 आ रहे हैं, 46 आ रहे हैं, 47 आ रहे हैं या फिर 50 आ रहे हैं, और जिनके मार्क्स यहाँ पर 40 42 आ रहे हैं। अब उन लोगों को नुकसान क्यों होने वाला है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, रेलवे यहाँ बार-बार अपडेट दे रहा है, अलग-अलग तरह की अपडेट दे रहा है। कभी बता रहा है कि 40% पर यहाँ पर आपका जो परसेंटाइल है यानी कि नॉर्मलाइजेशन है वो यहाँ पर होगा, 40% से नीचे वालों का नहीं होगा, ऊपर वालों का होगा, कभी 30%। तो इस तरह के अलग-अलग तरह के नोटिस यहाँ पर रेलवे दे रहा है। और रेलवे ने यहाँ पर रिजल्ट की डेट देने से पहले यहाँ पर पीईटी की डेट अनाउंस कर दी। अब ये मुझे भी समझ में नहीं आया कि इस तरह का गेम यहाँ पर रेलवे ने किस तरह से खेला है। अब यहाँ देखिए नुकसान छात्रों को किस तरह से होगा, क्योंकि वो छात्र जिसके मार्क्स यहाँ पर 45 आ रहे हैं, 42 आ रहे हैं या फिर 43 आ रहे हैं। अब आपको मैंने स्टार्टिंग से मैं कहता हुआ चल रहा हूँ और जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन आप मेरी इस बात को लिख कर रख लीजिएगा, आज नोट करके रख लीजिएगा, इस वीडियो को नोट करके रख लीजिएगा, यानी कि इस वीडियो का स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा, इस वीडियो को सेव करके रख लीजिएगा और जिस दिन रिजल्ट आए उस दिन आप मुझे बता दीजिएगा। क्योंकि देखिए नॉर्मलाइजेशन जो है इस बार भी आपका तगड़ा होने वाला है। और जितने लोग आपसे कह रहे हैं, मैं बार-बार नोटिस को आपको दिखा रहा हूं कि नोटिस में क्लियरली ये लाइन मेंशन की हुई है कि आपका जो परसेंटाइल स्कोर है वही आपका नॉर्मलाइज स्कोर भी कहलाएगा, यानी कि आपका जो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होने वाला है वही आपका नॉर्मलाइजेशन स्कोर कहलाएगा। अब यहाँ पर देखिए नॉर्मलाइजेशन इस बार भी बहुत तगड़ा आपका होने वाला है। हाँ, इतना है कि जैसा नॉर्मलाइजेशन 2018 वाले ग्रुप डी में हुआ था, यानी कि बहुत सारे कैंडिडेट के मार्क्स यहाँ पर 100 से भी ऊपर चले गए थे। बहुत सारे मेरे जानने वाले कैंडिडेट हैं जिनका कि मार्क्स यहाँ पर किसी का 106 था, किसी का 110, किसी का 115 भी पहुंच गया था। लेकिन इस बार वाले ग्रुप डी में ऐसा नहीं होगा। इस बार वाले ग्रुप डी में आपका जो नॉर्मलाइजेशन होगा वो अंडर हंड्रेड ही होगा, क्योंकि परसेंटाइल है और परसेंटाइल कभी भी 100 से ऊपर नहीं होता है, यानी कि आपका अगर मार्क्स बढ़ेगा भी तो वो 100 के अंदर अंदर ही रहेगा। अब इसमें देखिए आपको फ़ायदा क्या होगा। अब मैं यहाँ पर क्यों कह रहा हूँ कि 40-45 वालों को सबसे बड़ा नुकसान क्यों होने वाला है। उनको नुकसान इसलिए होने वाला है क्योंकि वो लोग अभी तक पीईटी की तैयारी नहीं कर रहे हैं और पीईटी की डेट यहाँ पर अनाउंस कर दी गई है, यानी कि जनवरी के पहले हफ्ते या फिर दूसरे हफ्ते से यहाँ पर पीईटी चालू हो जाएगा, ऐसा रेलवे कह रहा है। अब यहाँ पर रेलवे जो है इस तरह की नोटिस यहाँ पर रेलवे ने अनाउंस कर दी है, तो इससे देखिए रेलवे यहाँ पर क्लियर हो गया है कि यहाँ पर पीईटी तो उसे जनवरी में लेना है, लेकिन रिजल्ट कब देना है ये यहाँ पर रेलवे ने क्लियर नहीं किया है। तो रेलवे अगर आपको 31 दिसंबर को भी रिजल्ट देगा ना, तो यहाँ पर रेलवे उसमें गलत नहीं माना जाएगा, क्योंकि रेलवे ने आपको पहले ही पीईटी की तैयारी का जो टाइम है वो दिया हुआ है, यानी कि पीईटी का आपको पहले ही नोटिस दे दिया है, पीईटी का आपको पहले ही टाइम बता दिया है कि इस टाइम पर पीईटी होगा। अब रेलवे के ऊपर है कि यहाँ पर रिजल्ट के तीन दिन बाद भी पीईटी ले ले। हालांकि पहले ऐसा होता था कि यहाँ पर जिस टाइम पर रिजल्ट आता था उसके बाद आपको कम से कम बीस से पच्चीस दिन का समय मिलता था, लेकिन इस बार आपको वो समय भी मिलता हुआ नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि रेलवे किसी भी तरह का यहाँ पर जो है चेंजेस कर सकता है, यानी कि किसी भी टाइम यहाँ पर आपका रिजल्ट जारी कर सकता है। हो सकता है रेलवे यहाँ पर 25 दिसंबर को रिजल्ट जारी करे, हो सकता है रेलवे यहाँ पर 1 जनवरी को रिजल्ट जारी करे और छह दिसंबर, छह जनवरी से आपका यहाँ पर पीईटी स्टार्ट कर दे। तो यहाँ पर आपको टाइम कितना मिला, सिर्फ और सिर्फ पाँच दिन। अब पैंतालीस नंबर वाले को नुकसान क्या होगा, बयालीस नंबर वाले को नुकसान क्या होगा। देखिए नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर पंद्रह से बीस मार्क्स का इस बार भी आपका होगा और ऑब्जेक्शन रेज किए हुए क्वेश्चन भी हैं तो उसमें भी आपके चार से पाँच नंबर, छः नंबर, सात नंबर आपके इजीली बढ़ाए जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए या तो बढ़ाए जाएंगे या फिर यहाँ पर जैसे मान लीजिए किसी शिफ्ट में यहाँ पर पाँच क्वेश्चन गलत है तो यहाँ पर नाइन्टी फाइव में से उसका रेशियो निकाल लिया जाएगा, तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। हालांकि चार पाँच यहाँ पर मार्क्स आपके ऑब्जेक्शन रेज के भी बढ़ेंगे, वो सभी के बढ़ेंगे इक्वली। लेकिन अब यहाँ पर नुकसान क्यों होगा वो देखिएगा। नॉर्मलाइजेशन में अगर जिस कैंडिडेट के चालीस, पैंतालीस, बयालीस मार्क्स आ रहे हैं और नॉर्मलाइजेशन में मान लीजिए उसका नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर पंद्रह से बीस मार्क्स का नॉर्मलाइजेशन हो गया और इस तरह से वो कट ऑफ के अंदर आ गया, तो अब आप मुझे बताइए कि तीन दिन के अंदर अभी तक उसने तैयारी भी शुरू नहीं की है, वो तो सिर्फ रिजल्ट का वेट कर रहा था और रिजल्ट का वेट करते करते रिजल्ट इतना डिले हो गया कि पीईटी के सिर्फ और सिर्फ पाँच दिन पहले रिजल्ट आया है। तो यहाँ पर उस केस में वो कैंडिडेट जिसके पैंतालीस मार्क्स आ रहे थे, रॉ मार्क्स पैंतालीस था और उसका पंद्रह मार्क्स का यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन हो गया, वो सीधे सीधे पैंतालीस मार्क्स वाला कैंडिडेट साठ पर आ गया और वो कट ऑफ के अंदर आ गया। कट ऑफ गई यहाँ पर पचपन, मान लीजिए यहाँ पर ओबीसी कट ऑफ पचपन गई है और ओबीसी वाला कैंडिडेट जो था उसके पैंतालीस मार्क्स थे और यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन के बाद उसके मार्क्स हो गए यहाँ पर साठ और वो अपनी जो कट ऑफ है उससे भी पाँच मार्क ऊपर चला गया, यानी कि पचपन कट ऑफ गई है ओबीसी की और वो साठ पर आ गया। अब उस टाइम पर उसने बिल्कुल भी पीईटी की तैयारी नहीं की है, अब पीईटी की तैयारी शुरू नहीं की है, पीईटी बिल्कुल यहाँ पर उसने प्रैक्टिस नहीं की है, तो आप मुझे खुद बताइए कि पाँच दिन के अंदर वो किस तरह से अपना स्टेमिना जो है कवर कर पाएगा। स्टेमिना कवर करने के लिए आपको कम से कम पंद्रह दिन चाहिए। अब यहाँ पर आप लोगों से मेरी इतनी सी अपील है कि यहाँ पर जितने भी कैंडिडेट हैं जिनका मार्क्स यहाँ चालीस भी आ रहा है ना, वो यहाँ पर पीईटी की तैयारी में लग जाइए। मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ कि चालीस, बयालीस, पैंतालीस, छियालीस जितना भी आपका मार्क्स आ रहा है, आप ये मत सोचिए कि आप बाहर हैं, आप रेस में अंदर हैं अभी भी, क्योंकि यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन जो है वो किस तरह का गेम खेलेगा, किस तरह से गेम चेंजर साबित होगा, ये कोई नहीं जानता है। और जितने भी चैनल्स वाले आपको बता रहे हैं कि नॉर्मलाइजेशन दो से तीन नंबर का होगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। नॉर्मलाइजेशन इस बार भी आपका अच्छा खासा होने वाला है, क्योंकि यहाँ देखिए आपकी शिफ्ट वाइज नॉर्मलाइजेशन होगा और अच्छा खासा नॉर्मलाइजेशन आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर मान लीजिए आपके पैंतालीस मार्क्स हैं और इस बार जो ज़्यादातर कैंडिडेट का जो एवरेज स्कोर देखने को मिला है, रैंक आईक्यू ने यहाँ पर डेटा निकाला, वो डेटा भी हमने आपको शो किया है, तो उसके अकॉर्डिंग भी यहाँ पर देखने को मिला है कि बहुत सारे कैंडिडेट का जो यहाँ रॉ मार्क्स देखें तो चालीस से पैंतालीस के बीच का रॉ मार्क्स यहाँ ज़्यादातर कैंडिडेट का आ रहा है। हुबली जोन का मैंने आपको पूरा डेटा दिया था, ज़्यादातर शिफ्ट को अगर देखें तो पैंतालीस से ऊपर का यहाँ एवरेज स्कोर ज़्यादातर कैंडिडेट का नहीं आ रहा है, ज़्यादातर कैंडिडेट का पैंतालीस छियालीस, सैंतालीस इस तरह का यहाँ पर आपको रॉ स्कोर देखने को मिल रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ यहाँ पर उन कैंडिडेट के लिए रहेगी जिनका मार्क्स यहाँ कम आ रहा है, क्योंकि उनको बहुत नुकसान यहाँ पर झेलना पड़ सकता है। तो इसीलिए आप आज से ही पीईटी की तैयारी में लग जाइए। देखिए आपको स्टार्टिंग के दिन में क्या करना है, पीईटी की तैयारी किस तरह से करनी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको स्टार्टिंग में रनिंग करनी है तो यहाँ पहला दिन आपको रनिंग करनी है, सिर्फ सिर्फ आपको ये देखना है कि आपकी जो बॉडी है, आपकी बॉडी 1000 मीटर दौड़ने के लिए आपके पास पूरा स्टेमिना है या फिर नहीं है। आप सिर्फ ये देखिए, 1000 मीटर दौड़ेंगे तो 1000 मीटर दौड़ने के लिए हो सकता है पहले दिन आपको 20 मिनट लगे, हो सकता है 25 मिनट भी लग जाएं। तो धीरे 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 क्या होगा कि पहले दिन आपको 20 मिनट लगेंगे, दूसरे दिन आपको हो सकता है 18 मिनट लगे, तीसरे दिन आपको 17 और फिर चौथे दिन आपको 16। तो इस तरह से आपका धीरे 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 करके 10 दिन में आप यहाँ पर पहुँच पाएंगे 8 या 9 मिनट में, 10 दिन के अंदर। अगर आपको 20 मिनट लगते हैं तो। अगर आपको 10 मिनट लगते हैं तो हो सकता है 10 दिन के अंदर आप यहाँ पर 5 मिनट के अंदर आ जाएंगे। लेकिन जब आप 5 मिनट के अंदर आ जाएंगे तो उसके बाद आपको प्रैक्टिस करनी है 4 मिनट की। आपको यहाँ पर जो आपका पीईटी होगा उसके अंदर आपको 4 मिनट 15 सेकंड दिए जाएंगे, लेकिन आपको प्रैक्टिस करनी है 4 मिनट की। आप 4 मिनट की प्रैक्टिस भी मत कीजिए, मैं तो कहता हूँ आप 3.5 मिनट की कर लीजिए कि आपको 3 मिनट 30 सेकंड के अंदर अपनी पूरी की पूरी रनिंग पूरी करनी है। ये आप अपना टारगेट रखिए कि 3 मिनट 30 सेकंड के अंदर आपको 1000 मीटर दौड़ना है, और ये चीज़ आपकी बनेगी कम से कम 15 दिन के अंदर। और इन 15 दिनों के अंदर आज से ही आप एक नियम बांध लीजिए कि आपको किसी भी तरह का फास्ट फूड नहीं खाना है, किसी भी तरह का ऐसा आइटम नहीं खाना है जो कि आपको आलस दे, यानी कि आपकी एनर्जी को यहाँ पर बूस्ट ना करे, आपकी एनर्जी को डाउन करे, ऐसा कोई आइटम आपको नहीं खाना है। आपको ऐसे आइटम खाने हैं जैसे कि स्प्राउट्स हो गया और यहाँ पर ग्रीन वेजिटेबल्स हो गई, फ्रूट्स हो गए, इस तरह की आपको चीज़ें खानी है जो कि आपके स्टेमिना को बढ़ाएं। जैसे फ्रूट्स में अगर हम देखें तो यहाँ पर बनाना जो है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर अच्छा रहता है आपकी रनिंग वगैरह के लिए। तो इस तरह के फूड आपको खाने हैं और बिल्कुल इस तरह की चीज़ें आपको जब तक आपका पीईटी नहीं हो जाता उस टाइम तक इस तरह की सारी चीज़ों को अवॉइड कर दीजिए जो कि आपको आलस पैदा करती हैं। ऐसी चीज़ें खाइए, ज़्यादा लिक्विड पर रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टेमिना को बढ़ाइए, क्योंकि वहाँ पर देखिए भीड़ में आपको दौड़ना है, आपके साथ आप अकेले नहीं दौड़ेंगे, वहाँ पर कम से कम 40, 50, 60, 70, 80 कैंडिडेट आपके साथ दौड़ेंगे। और उस टाइम पर अगर आपकी प्रैक्टिस होगी यहाँ पर 4 मिनट 15 सेकंड के अंदर 1000 मीटर दौड़ने की, तो निश्चित रूप से आप वहाँ पर 5 से 5.5 मिनट आपको लग जाएंगे अगर आपकी आदत यहाँ पर 4 मिनट 15 सेकंड की है तो। लेकिन अगर आपकी आदत यहाँ पर 3 मिनट 30 सेकंड की या फिर 4 मिनट की है तो वहाँ पर आप निश्चित रूप से 4 मिनट 10 सेकंड, 4 मिनट 5 सेकंड, 4 मिनट 8 सेकंड के अंदर अपनी रनिंग पूरी कर लेंगे, क्योंकि भीड़ के अंदर आपका मोरल डाउन हो जाएगा, आपका कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा और थोड़ा सा एक मेंटली प्रेशर भी रहता है। यहाँ पर कई बार क्या होता है कि कई कैंडिडेट यहाँ पर जो है कंफ्यूज हो जाते हैं राउंड के अंदर भी, क्योंकि 4 राउंड होते हैं। कई जगह क्या होता है कि मैदान जो है 250 मीटर का होता है, मान लीजिए एक राउंड मैदान का 250 मीटर का है तो आपको 1000 मीटर दौड़ना है, तो 4 राउंड आपको मारने हैं। वो आपको खुद को ध्यान रखना होगा कि यहाँ पर 4 राउंड आपके हो चुके हैं या फिर नहीं हो चुके हैं। और देखिए ये जो पीईटी है इसके लिए हमने प्रॉपर वीडियो बनाया कि पिछली बार पीईटी किस तरह से हुआ था, वो वीडियो मैं आपको ऊपर आई बटन में भी दे दूंगा और अभी जैसे ही वीडियो एंड होगा वो वीडियो आपको दिखाई देगा, उस वीडियो को क्लिक करके जरूर देख लीजिएगा। और अगर नहीं मिले तो प्लेलिस्ट में जाइएगा, रेलवे ग्रुप डी वाली हमारी प्लेलिस्ट है, उसके अंदर वो वीडियो आपको मिल जाएगा।
तो यहाँ पर एक तो राउंड की बात हो गई, और कई जगह ग्राउंड क्या है 200 मीटर का एक राउंड होता है। रेलवे के ग्राउंड जो है अलग अलग तरह के यहाँ पर साइज में है, तो कुछ जगह पर कुछ जोन में यहाँ पर 200 मीटर का आपका मान लीजिए एक राउंड है, तो आपको कितने राउंड लगाने, टोटली पाँच राउंड लगाने पड़ेंगे। उसमें भी क्या होता है कि भीड़ के अंदर कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। दो हज़ार अठारह के अंदर हमारे बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हुए जो कि यहाँ पर चार राउंड लगाकर ही जो है बैठ गए, उन्होंने सोचा कि हमारे पाँच राउंड पूरे हो गए, तो इस तरह से वो दौड़ के अंदर बाहर हो गए, क्योंकि उन्होंने प्रैक्टिस ही नहीं की थी। उन्होंने लास्ट के पाँच सात दिन प्रैक्टिस की और डायरेक्ट दौड़ने चले गए, और उनकी ये गलती उनको बहुत बड़ी भारी पड़ी और इसकी वजह से वो यहाँ पर सिलेक्शन से बाहर हो गए। आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, आप अभी भी गलती कर रहे हैं तो इसीलिए गलती से बचने के लिए आज से ही पीटी की तैयारी शुरू कर दीजिए। रिजल्ट आपका लेट आएगा, इसमें कोई भी शक नहीं है, क्योंकि रेलवे ने जिस तरह से ये नोटिस दिया है पीटी का, इससे एक बात क्लियर हो जाती है कि रेलवे यहाँ पर रिजल्ट किसी भी टाइम देने के लिए बाध्य है, यानी कि रेलवे आपके ऊपर प्रेशराइज, रेलवे के ऊपर कोई प्रेशर नहीं है कि रेलवे जो है रिजल्ट को 20 दिन पहले दे, 25 दिन पहले दे। अगर रेलवे को 20-25 दिन पहले रिजल्ट देना होता तो रेलवे यहाँ पीटी की डेट नहीं देता, रेलवे यहाँ रिजल्ट की डेट आपको देता। आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए, अपना दिमाग को खोलिए कि रेलवे ने पीटी की डेट क्यों दी है आपको। रेलवे ने इसीलिए पीटी की डेट दी है ताकि आप जो है यहाँ पर पीटी के लिए तैयार रहें, रिजल्ट हम किसी भी टाइम दे सकते हैं, रेलवे ये कहना चाहता है आपसे, ठीक है। क्योंकि अगर यहाँ पर रेलवे को रिजल्ट देना होता तो रिजल्ट की डेट अनाउंस करता, लेकिन रिजल्ट की डेट यहाँ पर नहीं दी है। हालांकि ये छात्रों के साथ थोड़ा सा मैं कहूँगा कि छात्रों के साथ अच्छा नहीं किया जा रहा है, लेकिन फिर भी जैसा भी रेलवे यहाँ कर रहा है आपको उसका जो है सपोर्ट करना पड़ेगा और उस चीज़ को यहाँ पर फॉलो करना ही पड़ेगा। तो इसीलिए अब जो हो चुका है वो हो चुका है, तो अब आपको सिर्फ और सिर्फ पीटी पर ध्यान देना है, क्योंकि रिजल्ट किसी भी दिन आपका जारी हो सकता है। तो इसीलिए मैं अभी भी आपसे यही कहूँगा कि आपके मार्क्स अगर 45 आ रहे हैं, 46 आ रहे हैं, 42 आ रहे हैं, कोई भी मार्क्स आपका आ रहा है, आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन अच्छा खासा रोल प्ले करेगा। आपकी किस्मत अच्छी हुई तो यहाँ पर 42 पर भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मैं मतलब कि 42 मार्क्स अगर आपके हैं और आपको 18 नंबर का नॉर्मलाइजेशन मिल जाए तो आप यहाँ 60 नंबर पर पहुँच जाएंगे, और 60 नंबर पर पहुँचते ही आपका सिलेक्शन निश्चित रूप से है, किसी भी जोन से अगर आप हैं तो। यहाँ इसीलिए बिल्कुल भी डाउट मत करिए और मेरी बातों को बिल्कुल गांठ बांध के रख लीजिएगा। जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन वापस वीडियो को देख लीजिएगा, और उस दिन जितने भी चैनल आपको बता रहे हैं ना कि बयालीस पे आपका सिलेक्शन नहीं होगा, तो वो सभी चैनल्स और वो सभी लोग जो है वो सब यहाँ पर साइड हो जाएंगे। लेकिन उस दिन आपको मेरी बात याद आएगी कि यहाँ पर जो Study Blaster थे उन्होंने कहा था कि हमें पीईटी की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, और अगर आप रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं और रिजल्ट के दिन के बाद अगर आप पीईटी की तैयारी शुरू करेंगे तो नहीं हो पाएगा। फिर मत कहिएगा कि यहाँ पर इस बार भी रेलवे ग्रुप डी चला गया हाथ से। फिर 2023 में रेलवे ग्रुप डी आएगा और 23 के अंदर बिल्कुल लास्ट में रेलवे ग्रुप डी आएगा, और तब क्या होगा और क्या नहीं होगा ये कोई भी नहीं जानता है। तो इसीलिए इस बार ही आप जो है जॉब ले लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई अगर शिकायत करनी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला है, नीचे हमने हमारा इंस्टाग्राम का लिंक दे रखा है, वहां जाकर आप हमें डीएम कर सकते हैं। और तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।